मसी समाच के सभी भेन भाईयों को क्रेज द लोड एंड चेह में सिखी दोस्तो बीशप अमर्दीब जो कि शिरी गंगा नगर में सेवकाई करते हैं और जो कि एक राजिस्थान का एरिया है वहाँ पर वो अपने सेवकाई करते हैं और बहुत सारे लोग उनके पास आते हैं एक बहुत बड़ी कलीशिया उनके पास आती है वो कुछ दिनों से जिला परशासन की और अपने चर्च बनाने के लिए माहँ रख रहे हैं परन्तु वहां का जिला पर शासन उनके सुनवाई निकर रहा था उसी के कारण वो वहां से जैपूर जाते हैं ताकि वहां पर उनकी सुनवाई हो परन्तु जैपूर जाते समय रस्ते में वही पुलीस वालों ने उनको रोका और उनके लाठी चार्च किया और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन्हों ने वहाँ पर किसी परकार का लड़ाई जगड़ा नहीं किया नहीं किसी परकार का हिंसा फेलाया परन्तु पुलीस वालों ने मसी भाई बहनों को बहुत ही मारा और पीटा आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि उनके शरीर पर कितनी चोटे आई हैं और कलीसियाओं के उपर बहुत ही बेरहमे से लाखी चार्च किया गया और इन्हें मारा गया आईए अब हम उनके मूँ से सुनते हैं कि उनके साथ क्या क्या हुआ और इस वीडियो में देखते हैं क्या क्या उनके साथ हुआ झालाई हुआ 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 spoilers हुआ हुआ झालाई हुआ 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 का ओज Κारें लोग्न का मैं बिश्व पमर्दीप और हमारा चर्च चम्तकार चर्च शिरी गंगानागर में है आपको एक बड़ी सुचना देना चारा हूँ कि पुलिस ने मुझ पर और एक महला हमारे एड़ोकेट पर और अन्या पर जनिके टोटल 15 लोगों पर मुगदबंदा जिकार दे गया और हम लोगों को एक रात पुलिस स्टेशन में रखा और जब कोट में पेश किया गया तो जब से हम लोगों को जबानत मिली बात ऐसे हुई कि हम लोग मुक्रमंत्री को जैपौर में जाकर गयापन देने चाह रहे थे तो हम लोग यहां से तीन बसें भर कर जैपर के लिए अरवाना हुए और जैपर हम लोग जाकर एक यहां की समस्या थी चर्च की समस्या को लेकर हम लोग गए थे क्योंकि यहां श्रीगंगानागर में जिला प्रशाषन हमारी सनवाय ने कर रहा था तो हम लोग शेमीने से लगे वे थे इनसे विंती करने के लिए आखर हम लोग जैपर के लिए गए तो जैसे हम लोग वहां पर गए और वहां हम लोग तो सिर्फ ग्यापन देने के लिए गए थे और को हमारा तो मकसद नहीं था तो जैसे हम लोग वहां पर लाठी चार्ज किया महलाओं को पीटा और आदमियों को मारा बहुत बुरी तरह से इनने मारा बुरी तरह से लाठी चार्ज किया और फिर उसके बाद में ये लोग 15 लोगों को जनके उपर केस दज किया है एक अलग पुल स्टेशन में लेगे और फिर बाकी लोगों को अलग जगा पर लेगे सब को मार रहे थे थपड़ों से मार रहे झौब ही उड्य कborतीय और ऌसब को सब कृ को मार्नद हमारी दियो कि यह यह लोग रांगे हैं मैं आप मैं आप से जिए करना चाहिए कि हम तो देना चाहर कि अगरम जहां तक उनका अगे जाने का मनाई थी यह जा नहीं साथ वालज सकते हें सब्द्दान अब होते ऊवह हम, लोगों को ना जाने दिए यदर आने जा ला था बात फिर यह हुई नार्थि चार्जी किया को इन् Reichled किया। इन्हों ने क्या पोल्स स्ट् Beginning जाकर जो हमारे लोग थे नत उनको पीटा पुलिस स्टेशन में जाकर पिटा और वो भी जो औरतें थी उनको पुलिस जो कर्मचारी थे आदमी थे जो आदमियों ने और तों पिटा एक और को पंदना बीस लोग ने पिटा और अदमरा कर दिया इस परकार से पिटा कि उनके अंदर चोटे तो आई हैं लेकन बार नही केस किया और मुझे भी वहाँ पर पुलिस स्टेशन में रात भा रखा गा एक दिन के लिए रास्त में लिया हुआ था और जो एड़ोकेट थे वो जो वकील थी वो उसको भी उन्होंने महला वकील थी उसको भी अंदर आ हलिया वो तो इसलिए गई थी कि वो प्रेजन्टे हम लोगों को पेश किया गया तो वहाँ पर बहुत से वकील कठे होगे और उन्होंने हमारी बहुत मदद की और पुलिस को भी उन्होंने काफी कुछ बोला भी तुम लोगों ने ऐसे कैसे किया है तो एड़ोकेट को भी आपने रस्ट किया हुआ है यो तो ग्यापन देने जा रहे थे आपने लाठी चार्ज किया लग है और इनको ऐसे बुरी तरह से इनको लोगों को पीटा कैसे आप लोगों ने खैर तो हमारी वहाँ पर बेल हुई इन लोगों ने हमारे उपर जो धारा लगाई है वो मैं आपको बता दूँ आई पीसी की धारा जो लगई है एक लगई है 143 और 188 और 283 तीन सो बतीस और 353 यह लगई है इन्होंने धारा लगई है राजकारे में बादर डालने की धारा लगई है और अभी मैं F.I.R. की कपी पढ़ रहा था इसके अंदर उन्होंने यह लिखा है कि यह हमें कह रहे थे कि हम सरकार में बैठे लोगों वे परशाशन को जान से खत्म कर देंगे तो मतलब हम लोगों हम तो ग्यापन देने जा रहे थे ग्यापन की कपी है मेरे पास जो देने जा रहे थे तो उन्होंने यह कर दिया कि यह कहते थे हम लोगों जान से मार देंगे परशाशन को जान से मार देंगे जो सरकार में सरक उच्छito एक और आपको नहीं क्या किया इनों ने को प्रूमें अपने आदम्यों को या और वह हूंwhat नियुक्टा दिजो में तो क्या रहे थे perto also आगे इस हो गए जूकalta और टे कॉरा दे बोल्ट पयारे दिया नियुक्या इंसनक aids आगे लेकर जाए गया जहां पारुग हो रही थे हम लोग तो पिछे थे और मुझे तो मैं और एक पुलस अधकारी था उसने मुझे वहीं बातों में लगा रखा था और यह कुछे लोगों को आगे लेगे और आगे जाकर अप उनके बंदे जो थे हमारे अंदर जो पुलस क जड़प कर रहे हैं और महल को जानबुझ का खराब करने के लिए उसके अंदर कर दिये और फिर जब मैं आगे गया मैंने का यह तो हमारे बंदे नहीं है इसमें जो जो पुलस से कुछे लोग ऐसा कर रहे थे और उन्होंने तो ड्रिंक कर रही थे वह मुझे पता चल गए बिजेए इनकी छेड खनी है जानबुझ कार मतलब इसको खराब करने के लिए मौल को खराब करने के लिए इन्होंने असा किया और फिर इतना है नहोंने जो प्रब रिश्युमसी जी को इतनी गाली यह नोंने नकाली वहां पूलस स्टेशन में निनको और इतना गंदा बोलते हैं वहां ऐसा चाप था एप्षम्ठ था उन्हों और वह मेला थे जो वहाँ पर थी उन्हों एतना और भी थे हमारे पस अनके नाम है एतना बुरी तarna से इन्हों ने पीटा इतनी पुरी तरह से प्रभीशम से गौलिया नहीं इतने बुरी तरह से क्रिश्चन धर्म के ख़लाफ में ये अंदर इन्होंने मारा पीटा बुरा बहुत बुरा हल कर दिया और हर अधर तक गए यह उनको जान से मारने तक हद तक गए इतना मार मार का अधर मुलिया कर दिया और जब हम हम जब मेडिकल हुआ इनको हॉस्पिटर में ले गए तो वहां मैं भी था और हम टोटल पंदरा लोग थे तो वहां पार जहां मेडिकल होता है वहां बाहर लिखा हुआ था कि कोई भी पुल्स वाला अंदर नहीं जाएगा और जहां मेडिकल होगा तो यह इनका पूरा लगी मेरे यहां चोट लगी मेरे आप आपने बताना नहीं है अगर आपने आपने बताया फिर देख लेना इनको धंक्या दे रहे थे ताकि अंदर पूरी बात ना बता सके हाला कि जो वहां के डाक्टर थे जो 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 चका रहे थे वह बहुत अच्छे थे और वह बूनों वहाँ गये थी आपन देने के लिए और ये इन उनी जो धर्म के खलाफ तो क्रिश्चनों के खला फितना इनोंने गंदबका इतना पर विष्यमसी के लिए गंदबका मुझसे इतना गंदा बोलते थे गाल килएन नकालते थे वह सुना नहीं जाने वाला था यह जो इन्होंने म करें जैसे भी हो आप हमारी मदद करें प्राथने के दोबार हमास मदद करें हमारी जवान तो होगी है लेकन अभी फिर हमना हमें वो रच्पा त्वी पर जाना है श्री गंगा नर्से जैपूर लगबग सभी-5,500 किलिमेटर दूर है तो सभी-5,500 कियोंकि वो देश की राईदानी है तो वहाँ मारे परदेश की मतलई राईस्तान की राईदानी है तो फिर इतना ज़्यादा प्राथना है पहली बात आप प्राखना करें जैसे भी हो आप हमारी मदद करें, प्राथने के दुआ हमारी जवान तो होगी है, लेकिन अभी फिर हमें इत्वाह तरीक पर जाना है, श्री गंगानागर से जैपुर लग बग साधे 500 किलिमेटर दूर है, तो साधे 500 किलिमेटर दूर है, क्योंकि वो देश की राईधानी है है हमारी तो वहां मारे परदेश की मतलब राजस्तान की राइदा नहीं है तो फिर इतना ज़्यादा इन्हों ने जो टॉर्चर किया है हम यह चाहते हैं आप के बीच में अगर को मानवादकारों के लोग हैं जा सप्रेम कोड के वकील हैं जो अपने हैं जो हाई कोड राजस् परदेश को गालियां और गंद बका इतना कुछ किया वो और जो पुलिस्टेशन में लजाकर इन्होंने मारा पिटा उसके खलाफ हम लोग जो है वो कारवई करना चाहते हैं तो आप से हम लोग मदद मांगते हैं किसी भी परकार से कैसे भी आप मदद करना चाहें आप हमा होगी सो बस मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ परमिश्राप को आशिश करें कर परमिश्राप नहीं हैं आप साथ यहीं करना चाहें वोग मैं आपसे यहीं हैं और भी आपसे राख साथ यहीं हैं ऊपसे हैं आपसे लाटते हैं गिए जालाप